हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस लर्निंग प्लेटफॉर्म BSc Bio Wallah में। स्टूडेंट, आज इस लेक्चर में मैं आपके साथ organoleptic study of plant के बारे में डिस्कशन करने वाला हूँ। यानी कि प्रीवियस क्लास में मैंने आपके साथ जो भी मेजर टॉपिक्स थे, जैसे मैंने आपको बताया था इवैल्यूएशन ऑफ ड्रग, ठीक, उसके पहले मैंने एक टॉपिक पे डिस्कशन किया था जिसका नाम था active and inert constituent of drug. तो उसी सीरीज को कंटिन्यू करते हुए हम लोग एक टॉपिक पे पहुँचे हैं, organoleptic study of plant. तो ऑर्गेनोलेप्टिक स्टडी क्या होता है, इसको मैंने प्रीवियस क्लास में भी आपको इसके कुछ कॉन्सेप्ट पे डिस्कशन किया था। यानी कि मैंने वहाँ पे बताया था कि जो ऑर्गेनोलेप्टिक किसे कहते हैं, तो मैंने बताया कि जो ऑर्गेनोलेप्टिक होता है उसमें किसी भी ड्रग के हम लोग मार्फो मॉर्फोलॉजिकल स्ट्रक्चर, मॉर्फोलॉजिकल करेक्टर या फिर आप कह सकते हैं कि मॉर्फोलॉजिकल स्ट्रक्चर के बेस पे उसका उपयोग करते हो। जैसे कोई प्लांट है, हम लोग उसका शेप देख लें कि कैसा है, उसकी साइज़ देख लें, कलर देख लें, ऑर्डर देख लें, टेस्ट देख लें, यानी कि मार्फोलॉजिकल केवल बाहर से देखी हुई चीज़ पे क्या करें, वो हम उसका मेडिसिनल में यूज करें, उसको कहते हैं हम लोग ऑर्गेनोलेप्टिक। तो वही यहाँ पे बताया गया है organoleptic study of plant. इसका मतलब ये होता है कि study of morphological character such as shape, size, colour, odour, taste and texture. यानी किसी भी प्लांट के मार्फोलॉजिकल करेक्टर के बारे में स्टडी करना ऑर्गेनोलेप्टिक कहलाता है। ठीक, जो ऑर्गेनोलेप्टिक होते हैं करेक्टर, मार्फोलॉजिकल करेक्टर, उसमें उसका शेप कैसा है, साइज, कलर, ऑर्डर, टेस्ट और टेक्सचर जैसी चीज़ें आती हैं किसी भी प्लांट का। तो यहाँ पे हमको और आपको लगभग ट्वेल्व प्लांट के बारे में पढ़ना है, उसके ऑर्गेनोलेप्टिक करेक्टर के बारे में। तो प्लांट के में क्या है कि ऑर्गेनोलेप्टिक करेक्टर के ही बारे में पढ़ने को दिया गया है आपके सिलेबस में। लेकिन आप जब बुक डिफरेंट प्रकाशन की जब आप बुक उठा के देखेंगे, उसमें प्लांट के ऑर्गेनोलेप्टिक स्टडी में प्लांट के पूरे, कहने का मतलब पूरे समरी, कहने का मतलब कि वह प्लांट कहाँ पाया जाता है, वो कैसा दिखता है, उसका रूट कैसा होता है, स्टेम कैसी होती है, लीफ कैसी होती है, ठीक, कैसा प्लांट होता है, पेरिनियल है कि एनुअल है, किस प्रकार से प्लांट है, सारे कैरेक्टर के बारे में सारे कैरेक्टर्स के बारे में वहाँ पे डिस्कशन किया गया है। लेकिन जो आपका सिलेबस है बस वो बोल रहा है कि आपको ऑर्गेनोलेप्टिक करेक्टर के बारे में ही आपको यहाँ पे डिस्कस करना है। तो हम आपको कई प्लांट के बारे में दिया गया है, जैसे पहला है आपका adhatoda vasica. ये पहला आपका प्लांट है जिसका नाम होता है अरुस। अरुस यानी कि अरुस भी बोल देते हैं लोग, उसके बारे में आपको डिस्कशन करना है। तो पहला प्लांट है adhatoda vasica, जिसका बॉटनिकल नेम आपके सिलेबस में दिया गया है, ठीक। adhatoda vasica इसका बॉटनिकल नेम दिया गया है, जिसका नेम होता है अरुस, उसके बारे में आपको जानना है। यानी कि इसके आपको सिर्फ अगर बात करें तो ऑर्गेनोलेप्टिक करेक्टर के बारे में ही डिस्कशन करना है, यानी कि उसका कलर कैसा है, उसका ऑर्डर कैसा है, टेस्ट कैसा है, टेक्सचर कैसा है। लेकिन यहाँ पे हम कुछ और भी बातों पर डिस्कशन करेंगे, जैसे जैसे वहाँ पे आपको बॉटनिकल नेम दिया है उसके बारे में बताएंगे आपको, कौन सी फैमिली है और इसके कुछ मेजर पार्ट के बारे में डिस्कशन करेंगे, क्या इसमें केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है उसके बारे में, और इसका क्या मेडिसिनल यूज है। ये हम लोग लगभग ट्वेल्व प्लांट में यानी कि बारह प्लांट में आपके साथ डिस्कशन करेंगे। तो हम लोग एक एक वीडियो में छोटे छोटे वीडियो बनाएंगे जिसमें हम लोग एक एक प्लांट को एक एक वीडियो में कवर कर लेंगे। तो जो पहला आपका प्लांट है adhatoda vasica, जिसको हम लोग अरुस कहते हैं, ये एकैंथेसी फैमिली से बिलोंग करता है, ठीक। एकैंथेसी फैमिली के बारे में अगर आप और जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में यानी कि बीएससी थर्ड सेमेस्टर के प्लेलिस्ट में वहाँ पे एकैंथेसी फैमिली के बारे में स्पष्ट यानी कि और भी चीज़ें वहाँ पर डिस्कशन की गई है। अगर आप चाहते हैं और भी चीज़ें जानने के लिए एकैंथेसी फैमिली के बारे में तो आप वो वीडियो जाके देख लीजिए। आइए इसके कुछ पॉइंट पे समझ लेते हैं। जो अरुस का प्लांट होता है यह बहुवर्षीय प्लांट होते हैं, एवरग्रीन होते हैं यानी कि उसके पूरे प्लांट ग्रीन होते हैं। Hence shrub and stem has clear node and internode, और जो उस प्लांट का नोड और इंटरनोड होता है वो काफ़ी क्लियर कट यानी कि स्पष्ट दिखाई पड़ता है। आगे समझते हैं फाइटोकेमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट क्या क्या, यानी कि कौन कौन से इसमें केमिकल्स यानी कि एल्कलॉइड कौन कौन से पाए जाते हैं। तो यानी कि क्या क्या चीज़ें पाई जाती हैं आपके अरुस में, या फिर आप कह सकते हैं कि adhatoda vasica में। तो इसमें एल्कोलाइड पाया जाता है जैसे वैसीन, ठीक, क्या होता है, वैसीन, वैसिन एसीटेट और एसीसिनोन, ठीक, एसीसिनोन, इतने सारे एल्कलॉइड उसमें पाए जाते हैं। अब आता है कि medicinal plant part of uses, यानी कि अरुस का कौन सा प्लांट है, यानी कि अरुस के प्लांट का कौन सा पार्ट यूज में आता है, तो उसका स्टेम और रूट और साथ ही साथ लीफ फ्लावर भी इसका एक मेडिसिनल इंपॉर्टेंट पार्ट है, जिसका उपयोग कफ, कोल्ड, ब्रोंकाइटिस और ब्लीडिंग जैसे प्रॉब्लम में इसका उपयोग किया जाता है। यानी कि जो ये अरुस का प्लांट होता है, इसका रूट, स्टेम, लीव्स और फ्लावर, ये चारों पार्ट मेडिसिनली इंपॉर्टेंट है, जिसका उपयोग हम लोग कफ, कोल्ड, ब्रोंकाइटिस और ब्लीडिंग जैसे प्रॉब्लम में इसका उपयोग किया जाता है। आगे आता है भाई नेक्स्ट पॉइंट है ऑर्गेनोलेप्टिक एनालिसिस, जो आपको समझना है, यही आपका मेन पॉइंट है इस टॉपिक में। तो पढ़ना तो सिर्फ आपको इतना ही है, यही तो मेन चीज़ है आपकी, बट आपको एक कॉन्सेप्ट तैयार करना होगा कि ऑर्गेनोलेप्टिक को लिखने के लिए थोड़ी एक्स्ट्रा चीज़ें भी पढ़नी पड़ सकती है, ठीक है। तो जैसे आपका इसमें समझना है कलर, तो मैंने बताया कि जो प्लांट होता है वो पूरा ग्रीन होता है, यानी कि इसका तब लीफ कैसा होगा, लीफ ड्रग है, यानी कि ड्रग मेडिसिन के रूप में यूज किया जाता है, जो कि पूरा ग्रीन होता है, यानी कि उसका पूरा पार्ट यानी कि लीफ ग्रीन होता है। नेक्स्ट आता है आर्डर, तो आर्डर एरोमेटिक होता है, ठीक। कहने का मतलब जब आप इसके लीफ को, जब आप इसके लीफ को यानी कि अगर देखेंगे या फिर आप इसमें एक अलग प्रकार की महक आती है इस लीफ के प्रकार है एरोमेटिक। नेक्स्ट आता है टेस्ट। टेस्ट कैसा है, बीटर होता है, ठीक। जो लीफ का टेस्ट होता है कैसा होता है, बीटर होता है। टेक्सचर यानी कि जो इसका प्लांट है वो स्मूथ होता है, यानी कि आप कह सकते हैं कि जो इसका लीफ होता है वो स्मूथ होता है, जो एक क्योर ड्रग के रूप में यूज किया जाता है। क्योर ड्रग क्या होता है, मैंने बताया कि रॉ मटेरियल के रूप में जो भी प्लांट या मेडिसिनल प्लांट पार्ट्स होते हैं वो क्योर ड्रग्स कहलाते हैं। तो क्योर ड्रग के बारे में मैंने बता दिया है, तो आपने शायद पढ़ा होगा क्योर ड्रग। तो ये आपका जो फर्स्ट प्लांट था, फर्स्ट प्लांट adhatoda vasica, ये आपका कवर होता है। यानी कि हर प्लांट में केवल आपको इतने ही मेजर पार्ट को समझना है, इतने ऑर्गेनोलेप्टिक एनालिसिस या फिर आप कह सकते हैं कि ऑर्गेनोलेप्टिक करेक्टर, तो इतने ही चीज़ आपको समझने हैं। तो अलग-अलग पार्ट में यानी कि नेक्स्ट लेक्चर हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट प्लांट के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो नेक्स्ट प्लांट क्या होगा आपका, वो आपका होगा एंड्रोग्राफिस पेनिकुलेटा, ठीक है, एंड्रोग्राफिस पेनिकुलेटा।
इसमें आपको काल मेघ के बारे में समझना है, या फिर जिसको हम लोग कहते हैं ग्रीन चिरैता, ठीक ठीक, ग्रीन चिरैता, या फिर मैंने बताया कि काल मेघ, जिसको हम लोग कहते हैं एंड्रोग्राफिस पेनिकुलेटा, ठीक, इसी के बारे में अगले लेक्चर में समझना है। यदि आपके कोई डाउट, कोई क्वेरीज, कोई क्वेश्चंस हैं तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में अपने डाउट, क्वेरीज, क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। और अगर आपको इसका पीडीएफ नोट्स चाहिए तो टेलीग्राम पे इसका पीडीएफ नोट्स अवेलेबल है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और अपने तैयारी को कंप्लीट कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, यानी कि नेक्स्ट प्लांट के साथ। ठीक, तो नेक्स्ट प्लांट में आपको एक नए प्लांट के बारे में, यानी कि जितने भी लेक्चर अब आएंगे लगभग ट्वेल्व लेक्चर, उसमें अलग-अलग प्लांट के बारे में आपको डिस्कशन किया जाएगा।